आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे SBI Bank E-Mandate क्या होता है, यह कैसे काम करता है, इसका कब और कहा पर उप्योग किया जाता है, यह कितने प्रकार का होता है, और यह कितना सेफ है, तो चलिए बताते हैं, SBI Bank E-Mandate एक एसा सिस्टम है, जिसमें किसी भी तरह के EMI BIMA Premium बकाया Bill Telephone Bill Tax Mutual Fund SIP इत्यादी का पेमेंट आटोमेटिक आपके SBI Bank अकाउंट से तै समय पर किया जाता है, आपके SBI, अकाउंट से आटोमेटिक पैसे कटते रहते हैं, जैसे अगर आपने किसी भी प्रकार का कोई लोन लिया है, और उसकी EMI हर महीने में समय पर आपको भर या तो इसको आप खुद से मैन्यूली भर सकते हैं, या फिर आप SBI Bank इमेंडेट करके आटोमेटिकली भर सकते हैं, जिससे आपकी EMI आटोमेटिकली भरती रहेंगी और आपके SBI खाते से पैसे कटते रहेंगे एक फिक्स अमाउंट एक फिक्स टाइम तक. इसी प्रकार से अगर आपने किसी म्यूचूल फंड में इन्वेस्टमेंट किया है, और उसकी SIP या फिर किसी प्रकार की SIP आपको हर महीने जमा करनी है, या तो आप उसको खुद मैन्यूली जमा कर सकते हैं, या फिर आप SBI Bank इमेंडेट करके आटोमेटिकली भर सकते हैं, इमेंडेट के माध्यम से ही Government Salary का भुकतान आटोमेटिकली करती है, या फिर कोई कंपनी अपने Employees या Workers का पेमेंडेट के माध्यम से ही करती है, इसी तरह, किसी भी प्रकार का पेमेंडेट रेगुलर और आटोमेटिक करने के लिए इमेंडेट सिस्टम का उप्योग किया जाता है, बात कर लेते हैं, इमेंडेट कितने प्रकार से किया जाता है, नमबर 1 NACH National Automated Clearing House, नमबर 2 ECS Electronic Clearing Service, नमबर 3 ACH Automated Clearing Service, ये सभी इमेंडेट के प्रकार है, यह एकदम सेफ और सुरक्षित होता है.